गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं गुंजन पाठक आप सभी का CUET BHU study capital YouTube channel में स्वागत करता हूं। हमारे चैनल ने डेली Current Affairs नाम का एक सीरीज स्टार्ट किया है, जिसमें मैं आपको डेली Current Affairs रोज सुबह आठ बजे पढ़ाऊंगा। ये एक प्रोमो वीडियो है, शॉर्ट वीडियो आप समझ सकते हैं, तीन चार मिनट की वीडियो है, जिसमें मैं ये बताऊंगा कि मैं आपको Current Affairs कैसे पढ़ाने वाला हूँ। और ये Current Affairs जितने भी यूनिवर्सिटी एग्जाम है, जैसे आपको पता है अभी CUCET होने वाली है, तो जितने भी यूनिवर्सिटी एग्जाम है उसके लिए ये काफ़ी यूजफुल होगा और हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर और, मैं दिखाता हूं कैसे मैं पढ़ाने वाला हूं कल से आपको। जैसे पहला क्वेश्चन क्या है कि NATO military exercise cold response 2022 has been started in which country. NATO जैसा कि आपको पता है एक सैनिक गठबंधन है, तो सैनिक गठबंधन है वो अक्सर मिलिट्री एक्सरसाइजेज सैनिक युद्धाभ्यास करते रहती है। इस बार उसका नाम है कोल्ड रिस्पॉन्स 2022। तो कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 वो किस कंट्री में की है? तो वो नॉर्वे में किया है। ठीक है, नॉर्वे इस सवाल का सही आंसर है। आपको पता होना चाहिए कि नाटो 30 देश का 30 देश का एक सैनिक गठबंधन है, जिसमें स्टार्टिंग में सिर्फ 12 ही मेंबर थे। ठीक, नेक्स्ट स्लाइड पे हम बढ़ते हैं। तो ये न्यूज़पेपर की कटिंग है अल जजीरा की, जिसमें दिखा है कि नाटो मिलिट्री एक्सरसाइज किया है, जिसमें तीन हजार, तीस हजार सैनिक उसके ट्रूप शामिल थे और उसने नॉर्वे में ये एक्सरसाइज किया है। ठीक है, नाटो क्या है? नाटो का फुल फॉर्म होता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसमें 30 मेंबर हैं। अब तीसों मेंबर ने ये कसम खाई है, जैसे यूरोप में आपको पता होगा बहुत छुटकू छुटकू से देश हैं, ठीक है, जैसे बिहार से यूपी से भी बहुत छोटे देश हैं। तो अब वो देश अपना बैंकिंग संभालें, वो देश अपने डिफेंस पे काम करे, किन चीज़ों पे काम करेंगे? तो नाटो एक ऑर्गेनाइजेशन बना था, अमेरिका के नेतृत्व में बना, बनाया गया था ऑर्गेनाइजेशन 1949 में, जिस, जिसमें सभी मेंबर्स ने ये कसम खाई थी कि अगर कोई देश किसी एक पे भी हमला करता है, नाटो में अभी 30 मेंबर्स हैं, अगर कोई देश किन्हीं एक पे हमला कर दे तो तीसों देश मिलके, तीसों देश की कंबाइंड सेना मिलके उस पे हमला करेगी। ठीक है, तो इसमें 28 यूरोपियन कंट्रीज हैं और दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज है, जिसमें आपको पता होगा कनाडा एंड नॉर्थ अमेरिका, जैसे sorry United State of America है। और ये कब बना था? ये जस्ट वर्ल्ड वार के बाद बना था। वर्ल्ड वार सेकेंड जैसे ही खत्म हुआ था 1944, 45 में, उसके बाद ये 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में इसका गठन हुआ था। ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को ये बनाया गया था। इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। और इसे बनाया कहाँ गया था? जब 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसे बनाया गया था तो इसे वाशिंगटन डीसी में बनाया गया था, जो कि यूएसए की राजधानी है।
और हेडक्वार्टर जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, नाटो हो जाए या फिर, अ, नाटो हो या फिर क्वाड, अभी रिसेंट क्वाड के बारे में आप लोग जानते होंगे, फिर सार्क है, ये सभी, अ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का आपसे हेडक्वार्टर्स पूछा जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये ब्रुसेल्स में है जो कि बेल्जियम की कैपिटल है, ठीक है। आगे और हम देखते हैं, ये जो मिलिट्री एक्सरसाइज है ये मार्च 14 से स्टार्ट हुआ है और 1 अप्रैल तक चलेगा। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इंफॉर्मेशन के लिए ये है, ठीक है। अब ये एक्सरसाइज होता क्यों है? ये एक्सरसाइज नॉर्वे में हर दूसरे साल होता है, नॉर्वे में ही होता है और हर दूसरे साल होता है, और ये इसीलिए होता है ताकि जो भी नाटो मेंबर्स हैं वो अपना शक्ति का प्रदर्शन कर सकें, ठीक है। ये मैप है जिसपे आपको नाटो मेंबर्स दिखाए गए हैं। ये जो ब्लू कलर से मार्क्ड है ये फाउंडर मेंबर्स हैं जो 1949 में थे, जैसे Poland, Germany, United Kingdom, France, ठीक है, ग्रीस, टर्की। आगे इस मैप को आप देख लीजिए। आगे देखिए नाटो के मेंबर कौन-कौन हैं। नाटो जब बनी थी 1949 में तो उसमें 12 फाउंडिंग मेंबर्स थे, 12 देशों ने मिलकर नाटो का फॉर्मेशन किया था। तो नाटो में 12 मेंबर्स कौन-कौन थे? Belgium, Canada, Denmark, France, Iceland, Italy, Luxembourg, Netherlands, Norway, Portugal, US and UK, ठीक है। फिर Greece, Turkey and West Germany ये 1950 में शामिल हुए। फिर स्पेन 1982 में शामिल हुआ, फिर ईस्ट जर्मनी 1990 में शामिल हुआ, एंड द सबसे लेटेस्ट, सबसे लेटेस्ट नॉर्थ मेसोडेन, मैसेडोनिया, नॉर्थ मैसेडोनिया बहुत छोटा सा कंट्री है यूरोप का, ये 2020 में शामिल हुआ नाटो में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, आ, काफी बार एग्जाम में भी आ चुका है, 2020 के बाद जो एग्जाम हुई उसमें भी आ चुका है, और ये इसके आने की संभावना भी है क्योंकि, क्योंकि अभी तो नाटो पे काफी खबर चल ही रही है यू-, रसिया और यूक्रेन के वार के लिए, ठीक है। देखिए इसी तरीके से मैं आपको पढ़ाऊँगा। और देखिए सेकंड क्वेश्चन है, recently who has been appointed as the MD and CEO of TCS. TCS आपको पता होगा टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, जो कि एक IT कंपनी है, ठीक है। तो उसके MD and founder, MD CEO किसे नियुक्त किया गया? तो वो राजेश गोपीनाथन, राजेश गोपीनाथन को वो अपॉइंट किया गया 5 साल के लिए, और इनको री अपॉइंट किया गया है, ठीक है। मतलब ये पहले भी थे, अब इनको दोबारा इलेक्ट किया गया। 2017 से 22 तक के लिए थे, फिर से 22 से इनका टर्म एक्सटेंड कर दिया गया है 27 तक के लिए। तो ये खबर है कि TCS reappoints Rajesh Gopinathan as MD and CEO for 5 years, 5 साल के लिए इनका टर्म एक्सटेंड कर दिया गया है। ये हैं राजेश गोपीनाथन, पहले 2017 में इनको अपॉइंट किया गया था, ठीक है। इनकी, इनकी अचीवमेंट क्या है कि ये इंक्रीज, इनके टर्म में टीसीएस की जो वर्थ थी वो 14.19 ट्रिलियन से इंक्रीज हो गई थी।
टाटा कंसल्टेंसी सर्विस टीसीएस के बारे में हमको जान लेते हैं। टीसीएस के अभी सीईओ राजेश गोपीनाथन है। टीसीएस के फाउंड फाउंडेशन 1 अप्रैल 1968 में हुआ था। टीसीएस एक मल्टी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर महाराष्ट्र मुंबई में है। ओके, और ये एक 149 लोकेशंस पे अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है जो कि 46 कंट्रीज में स्थित है। टाटा ग्रुप के बारे में जानते हैं। टीसीएस टाटा की ही एक अलाइड कंपनी है, टाटा की ही एक सब्सिडरी कंपनी। आपको पता होगा टाटा की बहुत सारी कंपनियां हैं, उसमें ही से ही एक टीसीएस आती है। तो टाटा का फाउंडर कौन थे? टाटा के फाउंडर थे जमशेदजी टाटा। कब फाउंड हुआ था टाटा? टाटा की स्थापना 1868 में मुंबई में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर भी मुंबई में है। टाटा के चेयरमैन की अगर बात की, किया जाए तो सबसे पहले जिन्होंने फाउंड किया था जमशेदजी टाटा, यही टाटा के पहले चेयरमैन थे। उसके बाद से चेयरमैन की लिस्ट है, उसके बाद दोराबजी टाटा आए, फिर पहले नन टाटा चेयरमैन ये बने सर नोवरोजी, आ, नाम थोड़ा अजीब है इनका, सकलातवाल, सकलातवाला, ठीक है। फिर जेआरडी टाटा, फिर रतन टाटा। एंड अभी करंट की बात की जाए तो करंट में टाटा के कंफ्यूज नहीं होना है, वो गोपी, राजेश गोपीनाथन को टीसीएस का सीईओ एंड एमडी बनाया गया है। और टाटा जो कि टा-, टीसीएस टाटा की अलाइड कंपनी है, तो टाटा के अभी जो चेयरमैन हैं, जो कि पहले नन पारसी चेयरमैन हैं, वो एन चंद्रशेखरन हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं हम द थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं कि recently whose tenure as the president of Asian Cricket Council has been extended for 1 years. एक साल के लिए एशियन क्रिकेट काउंसिल, जैसे आईसीसी है, इंडियन क्रिकेट काउंसिल है, बीसीसीआई है, वैसे ही एशियन क्रिकेट काउंसिल है, उसमें उसके प्रेसिडेंट के पद को एक साल के लिए किसे एक्सटेंड किया गया, मतलब पहले भी वही थे, उनको उनके टर्म को एक्सटेंड किया गया एक साल के लिए, तो वो है जैसा। ठीक है, न्यूज देखिए आप, न्यूज क्या है, Jay Shah term as the Asian Cricket Council president unanimously, unanimously मतलब होता है कि बिना किसी रोक रुकावट के, मतलब इनके खिलाफ किसी ने वोटिंग नहीं दी। ठीक है, एक साल के लिए इनका टर्म बढ़ा दिया गया है। अब ये एस-, एशियन क्रिकेट काउंसिल क्या है? एशियन क्रिकेट काउंसिल में आपको इंपॉर्टेंट याद रखने वाली बात यह है कि 1983 में इसकी स्थापना हुई थी। अभी चेयरमैन इसके हैं अमिताभ चौधरी, प्रेसिडेंट हैं जय शाह, हेडक्वार्टर कोलंबो श्रीलंका, कोलंबो श्रीलंका में इसका हेडक्वार्टर है। जैसे आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है, वैसे ही इसका हेडक्वार्टर कोलंबो श्रीलंका में है। कब फाउंड हुआ था? एटीन नाइनटी एटी थ्री में। ठीक है, मेंबरशिप 25 एसोसिएशन का मेंबरशिप है। इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन भी आईसीसी है, आईसीसी इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, बाकी सब लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से देखिए, ये शॉर्ट वीडियो था, हम इसे शॉर्ट में ही रखते हैं। अगर फोर्थ क्वेश्चन की बात की जाए, इसी तरह से मैं आगे पढ़ाने वाला हूं। एंड लास्ट में और हर दिन के लास्ट में आपको टुडे इन हिस्ट्री करके एक लास्ट में ऐड किया जाएगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आज जो कि 24 मार्च है उसमें इस दिन हिस्ट्री में क्या कुछ खास हुआ था। तो आज 1999 के दशक में, 1999 के टाइम में नाटो ने पहली बार किसी सोवरेन कंट्री पर अटैक किया था और उस सोवरेन कंट्री का नाम है युगोस्लाविया, ठीक है। तो नाटो ने पहली बार किसी कंट्री पे अटैक किया था। और सोवरेन मतलब होता क्या है? सोवरेन मतलब जिसका अपना डेमोक्रेसी हो, जिसकी अपनी गवर्नमेंट हो, मतलब वो गुलाम नहीं होना चाहिए, वो सोवरेन है, ठीक है। 1999 में आज के दिन मतलब 24 मार्च 1999 में नाटो ने पहली बार किसी सोवरेन कंट्री पर अटैक किया था। इसी के साथ मैं ख़त्म करता हूं और आप देख सकते हैं कि हर एक क्वेश्चन को काफ़ी डिटेल के साथ एक्सप्लेन किया जा रहा है और प्लस कि मैं किसी न किसी न्यूज़पेपर की कटिंग इसलिए ला रहा हूं ताकि हम्म, ताकि इसलिए न्यूज़पेपर की मैं कटिंग इसलिए ला रहा हूं ताकि जो, जो भी मैं कंटेंट, जो भी मैं न्यूज़ पढ़ा रहा हूं उसकी लेजिटिमेसी, लेजिटिमेसी बनी रहे कि हाँ देखिए ये न्यूज़ बिल्कुल करेक्ट है, किसी न किसी न्यूज़पेपर से ही लिया गया है। ओके, तो आप मुझसे पढ़ने के लिए डेली सुबह 8 बजे CUET BHU study capital पे जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दे, नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि जैसे ही क्लास स्टार्ट हो उससे जस्ट पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए कि क्लास स्टार्ट होने वाली है। ओके, तो मिलते हैं कल से, धन्यवाद।